नमस्कार, मैं आपके साथ Neha Sharma, आप देख रहे हैं the fact India. Congress party में कल के दिन फिर एक बार लंबे मंथन के बाद भी sachin pilot के लिए कोई निर्णय नहीं आया है। कल फिर से प्रदेश की जनता और विपक्ष और खुद sachin Pilot कयास लगाए बैठे थे कि congress पार्टी की राजस्थान में क्या तस्वीर होने वाली है। क्या मुख्यमंत्री ashok gehlot और sachin pilot फिर एक बार एक पटरी पर दौड़ते हुए नजर आएंगे? कल के मंथन के बाद अमृत निकलना तो तय था और इस अमृत को सब पीने को तैयार भी हैं, लेकिन विषपान कौन करेगा, इसे लेकर आपस में टकराव है सीएम ashok gehlot और sachin pilot के बीच। अब ये जो टकराव है इसका क्या समाधान है जो निकलेगा? क्या सीएम ashok gehlot पायलट के तीन मांगों को मान लेंगे, जिन मांगों को खुद सीएम ashok gehlot ने बेबुनियादी मांगे बताई थी, या sachin pilot इन तीन मांगों को छोड़कर अपने कदम पार्टी के साथ बढ़ाएंगे? मगर ऐसा होता है तो पायलट साहब के लिए जनता को जवाब देना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जनता पूछेगी कि जो पायलट के साथ हमने सड़कों पर तपती धूप में कदम से कदम मिलाया, उन सब का क्या। कल की दिल्ली में हुई मीटिंग में प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा, संगठन के महासचिव केसी वेणुगोपाल और चार सह प्रभारी भी मौजूद थे। और सीएम ashok gehlot और पायलट को पहले भी एक बार दिल्ली बुलाया जा चुका है, लेकिन उस मीटिंग के बाद भी पायलट पर कोई फैसला नहीं आया था और इस बार हुई मीटिंग में भी पायलट पर कोई फैसला नहीं आया है। इन सब से क्या जाहिर होता है? क्या sachin pilot का अपनी ही पार्टी में इतना कमजोर वजूद है? क्योंकि देखा यही गया था कि पिछले बार चुनाव में sachin pilot ने धरातल पर जबरदस्त मेहनत की थी, लेकिन उसके बाद भी उनकी तीन मांगों पर इतनी बार मीटिंग होना, सीएम पद के लिए ashok gehlot की जिद को देखकर लगता है कि congress पार्टी में अंदरूनी हलचल बरकरार है और सुलह है जो नहीं हुई है। बहरहाल फैसले के दिन दूर नहीं है, कुछ ही महीने बाकी हैं, लेकिन आखिर कब तक, कब तक congress पार्टी में ये मीटिंगों का दौर जारी रहेगा? इन सब पर आप सबका क्या कमेंट है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप देख रहे हैं the fact India, मैं आपके साथ Neha Sharma.
ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें The Fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.